नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, आज की सुबह की इस वीडियो में रोजगार से संबंधित खबरें हैं। तो ये खबरें शिक्षा जगत से संबंधित है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से संबंधित है, परिषदीय स्कूलों में रिक्त पदों की भर्ती और सिपाही भर्ती से संबंधित है, LT grade की भर्ती से संबंधित है, PCS परीक्षा और उसके बाद केंद्रीय और नवोदय विद्यालयों के बारे में भी कुछ खबरें हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से समय पर मिल सके। सबसे पहले दोस्तों जो न्यूज़ है वो सिपाही भर्ती संबंधित है और उसमें रिक्त पदों की जानकारी हाई कोर्ट ने मांगी थी, क्योंकि अभ्यर्थियों ने हाई कोर्ट में याचिका डाली थी कि रिक्त पदों की जानकारी दी जाए। तो रिक्त पदों की जानकारी के लिए हाई कोर्ट ने अधिकारियों से जानकारी मांगी थी, लेकिन अधिकारियों ने इसकी जानकारी नहीं दी, तो इसलिए हाई कोर्ट इसमें अब नाराज़ हो गई है और हाई कोर्ट ने बोला है कि रिक्त पदों की जानकारी दें या फिर हाई कोर्ट में हाजिर हों अफसर। और इसके साथ साथ LT grade की न्यूज़ है। LT grade के बारे में मैंने कल भी आपको अपडेट दिया था, लेटेस्ट अपडेट दिया था। अध्यक्ष से कल पाँच सदस्यीय एक दल मिलने गया था। उन्होंने बताया कि टीजीटी का इंटरव्यू और एलटी में सिलेक्टेड जो लोग हैं उनकी संख्या करीब तीन हज़ार चार सौ है। तो ऐसे में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है। हिंदी और सोशोलॉजी के रिजल्ट के बारे में उन्होंने बात की, तो अध्यक्ष ने आश्वासन दिया था कि जनवरी में इन दोनों विषयों के रिजल्ट जारी किए जाएंगे। परिषदीय स्कूलों में रिक्त पदों पर जल्द होगी भर्ती। रिक्त पद दो प्रकार के हैं, एक तीन प्रकार के हैं, एक शिक्षकों का पद है, एक प्रधानाचार्यों का पद है और एक क्लर्कों का पद है। तो इसके बारे में इंफॉर्मेशन ये मिल रही है कि लखनऊ के बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री सतीश द्विवेदी ने प्रदेश के परिषदीय स्कूलों में सहायक अध्यापकों के रिक्त पदों पर जल्द भर्ती के लिए कार्रवाई शुरू करने के निर्देश दिए हैं। द्विवेदी ने राज्य अध्यापक पुरस्कार 2020 के लिए ऑनलाइन पोर्टल से आवेदन प्राप्त करने और राज्य में राज्य स्तरीय खेलकूद प्रतियोगिता कराने के निर्देश दिए हैं। दोस्तों एसएससी की अपडेट यह है कि सीएचएसएल की जो ऑनलाइन आवेदन करने की डेट 14 तारीख तक बढ़ा दी गई है, पहले यह 12 जनवरी तक थी। और PCS के अभ्यर्थियों ने दो अतिरिक्त अवसर की मांग की है। उन्होंने बोला है कि PCS 2018 की परीक्षा में जो चेंज किया गया था सिलेबस, पाठ्यक्रम परिवर्तन के चलते परीक्षा प्रभावित हो गई थी, इसलिए उनको दो अतिरिक्त अवसर दिया जाए। प्रतियोगियों ने यह भी निर्णय लिया है कि इस मांग को लेकर मुख्यमंत्री से मुलाकात की जाएगी।
उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में अपडेट है कि साल भर से ये भर्ती फंसी हुई है और इस भर्ती में बीच में शिक्षक भर्ती के नियमों में बदलाव किया गया था, इसीलिए यह भर्ती फंसी हुई है। ऐसे में भर्ती के बीच नियम बदलाव के खिलाफ अभ्यर्थियों ने निर्णय का विरोध किया था। इस मामले में लगातार हिला हवाली बरते जाने से नाराज़ अभ्यर्थियों का कहना है कि कोर्ट ने मामले, कोर्ट में मामले सरकार अपना पक्ष नहीं रख रही है। अभ्यर्थियों का कहना है कि 2018 के बाद सरकार 2019 का टी टीईटी भी कराने जा रही है। इसमें अभ्यर्थी प्रक्रिया, इसमें अभ्यर्थी भर्ती प्रक्रिया फंसी होने से काफ़ी उनकी परेशानी बढ़ती जा रही है। अगली न्यूज़ है, शिक्षक एवं कर्मचारियों की ज्वाइनिंग में खत्म होगी प्रबंधकों की मनमानी। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग विधेयक विधानसभा में पेश होने जा रहा है और इसके बाद अब अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों व डिग्री कॉलेजों के प्रबंधकों की मनमानी पर भी ब्रेक लग जाएगा। अगर वह आयोग द्वारा निर्धारित नियुक्त हुए शिक्षक व कर्मचारियों की ज्वाइनिंग नहीं कराएँगे तो कार्रवाई की जाएगी। आयोग से नियुक्त शिक्षक व कर्मचारी बेसिक बेसिक माध्यमिक और उच्च शिक्षा विभाग के निदेशक से भी शिकायत कर सकेंगे। होता क्या था कि प्रबंधक जो है, आयोग जो शिक्षकों को भेजता था तो प्रबंधक उनकी ज्वाइनिंग नहीं करवाते थे और कई ऐसे मामले आए हैं कि शिक्षक अपनी ज्वाइनिंग को लेकर परेशान रहते थे। तो अब अगर प्रबंधक, कोई प्रबंधक ऐसा करता है तो जो शिक्षक की सैलरी है वह प्रबंधक का जो स्कूल है उससे भू राजस्व के रूप में वसूला जाएगा। भू राजस्व जो वसूला जाता है उसी में उसको ऐड कर दिया जाएगा, शिक्षक की सैलरी आएगी उसको भी वसूल किया जाएगा। तो इस तरह के जो प्रबंधक हैं उनके ऊपर अब लगाम लगेगी। दोस्तों, अगली एक अच्छी न्यूज़ और है कि केंद्रीय और नवोदय विद्यालय विद्यालयों में जो प्रवेश परीक्षा होती है, जो प्रवेश होता है, एंट्री होती है, उसमें OBC को भी आरक्षण मिलेगा। अभी तक इसमें केवल एससी को पंद्रह परसेंट और एसटी को साढ़े सात फीसदी आरक्षण इसमें मिलता था और काफ़ी समय से इसकी मांग की जा रही थी। OBC आयोग ने मांग उठाई थी कि सत्ताईस परसेंट इसमें आरक्षण दिया जाए, तो अब इस मांग को मान लिया गया है और जो शैक्षणिक सत्र 2020-21 है उसमें इसको लागू कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ ईडब्ल्यूएस को भी सामान्य वर्ग के गरीबों को भी लाभ देने पर मंत्रालय विचार करेगा। इसको भी विचार करना है ईडब्ल्यूएस कोटा देने के लिए, लेकिन OBC का कोटा अभी से लागू हो जाएगा नेक्स्ट सत्र में।
शिक्षकों ने पच्चीस हज़ार मानदेय मांगा। कौन से शिक्षक हैं ये? सामान कार्य के लिए सामान वेतन समेत अन्य मांगों को लेकर माध्यमिक वित्त विहीन शिक्षकों ने बुधवार को जीपीओ गांधी प्रतिमा पर प्रदर्शन किया। प्रदर्शन में शिक्षक व शिक्षकेतर कर्मचारी शामिल हुए और इन्होंने पच्चीस हज़ार का मानदेय मांगा है कि इनको पच्चीस हज़ार मानदेय मिलना चाहिए। इनका परिवार भूखमरी की कगार पर पहुँच गया है क्योंकि ये शिक्षा देने का काम करते हैं, उसके बावजूद एक एक रोटी के लिए मोहताज हैं और जबकि माध्यमिक शिक्षा का आधे ज़्यादा कार्य इन्हीं के कंधों पर है। तो ऐसे में इन शिक्षकों ने सामान कार्य के लिए सामान वेतन की मांग की है, जो कि पच्चीस हज़ार तक के मानदेय की मांग की गई है। तो दोस्तों, ये थी आज की अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।